है लो दोस्त्तों आप सभी का सब्सक्राइब आज की वीडियो में, आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैं आपको करवा रहा था GK का portion जिसमें मैं आपको political science में आपको करवाय था उसके साथ साथ में आपको बोला था कि आपका इतियास और geography भी मैं आपको start करवाय दूँगा तो जिसमें मैं आपको political science और geography भी मैं आपको start करवाय रहा था तो ध्यान रखेगा आज हमारी जो पहली क्लास है इतियास की तो हम इतियास का base समझेंगे कि इतियास का कहा से questions बनने ये chances है और किस परकार से हमारे इतियास से questions पूछे जाते हैं तो जैसे जैसे समय बीता गया वैसे वैसे हमारे सारी चीज जो बीता हुआ समय है न वो ही हमारा इतियास हो सकता है और होता भी है जैसे कि आपके कल की चीजें वो क्या होगी आपकी वो आपकी पूरी की पूरा भूतकाल हो गया भूतकाल मतलब इतियास हो गया तो वो ही सारी जैसे जैसे समय बित्ता गया पुरानी चीजों को हम इतियास के रूप में मानने लगे लेकिन जैसे जैसे हम पुरानी चीजों को कोई सबूत ना हो तो हम उस चीज को साबित कैसे करेंगे इसलिए अब इतियास को कुछ चीजों को साबित कर चुके हैं हम उसी को ही इतियास मा दाई में आपके जो पुराने जमाने के बरतन, पुराने जमाने के मूर्तियां वगयरा निकली थी, उसके अनुसार आपके जो स्रोत होते हैं इतियास के, उसको माना गया था इतियास का, दूसरा है आपका लिट्रेचर यानि कि साहित थे, यानि कि पुराने जमाने में भी को जो आपके psychologist या आपके जो main विद्वान होते हैं, जो आपके पूरे के पूरे इतियास के शोत का खोज करते हैं, उनके द्वारा जो किताब लिखी गई हैं, उन सबूतों पर आम इतियास को मानते हैं, तो ये तीन चीज़े आपके main जो इतियास के शोत के रूप में इस्तमाल के जाते हैं, तो ये तो हो गया आपके इतियास के शोत के बारे में, चलिए आप बात कर लेते हैं इतियास के भाग के बारे में, तो इतियास के तीन भाग होते हैं कौन-कौन से, prehistory, protohistory and history, जिसको आप हिंदी में प्राग के इतियास, अर्दे इतियास और इतियास कहते हो तो ज़ाद आपके जो question पुछे जाते हैं paper में वो आपके इतियास यानि की history से पुछे जाते हैं तो हम तीनों को विस्तारिट से बात करेंगे जैसे कि आपका पहला prehistory prehistory क्या होता है तो ध्यान रखेगा Prague के इतियास वो आपका गुजरा हुआ समय जिसके बारे में आपके कोई भी लिखित जानकारी या लिखित सबूत नहीं मिला समय तो बीता है लेकि उसके बारे में कोई सबूत नहीं हुआ हमारे पास कि वो समय बीता है या नहीं बीता है यहां से आपके कुछ questions है आपके वो limited question है, 10-12 question मैं अभी आपको बता दूँगा, आज हम prehistory को ही पढ़ेंगे, उसके इलावा आज तक यहाँ से कोई question नहीं पूछा गया है, अब बात करें, proto history के बारे में, तो proto history के आपके वहब का बीता हुआ समय है, जिसके बारे में सबूत तो मिले हैं, लेकिन उसको question नहीं बनता है, क्यों? क्योंकि जब इसको कोई समझी नहीं पाया है, तो वहां से question बनने का तो कोई chances ही नहीं होते हैं, अब last आता है आपका history, यानि की इतियास, यहाँ पर आपके सबूत भी मिले हैं, लोग इसे समझ भी पाए हैं, और लोगों ने इसको आगे बढ़ाय यहाँ से तो आपके भर-भर के question पूछा जाते हैं, इतियास को हम तीन भागों में distribute करेंगें, कौन-कौन से भागों में? तो पहला इतियास होगा आपका प्राचीन, यानि की जैसे आप Asian कहते हूँ, दूसरा होगा आपका मध्यकालीन, यानि की Middle East, और तीसरा होगा आपक गट गया है, तो ऐसा क्यों है? जैसे कि आपका एक के बाद दो, दो के बाद तीन आता है, तो यहाँ पर पच्चिस सो पहले आया और एक हजार बाद में आया, यहाँ पर समझने की बात एक यह है, आपने देखा होगा जब भी आप graph बनाते हो, तो graph में आपका minus 2 और minus 3 लि प्राचीन इतियास का जो समय होता है आपका, पच्चिस सो बीसी से लेकर एक हजार एडी तक है, मध्यकालीन इतियास का जो समय था आपका, एक हजार एडी से लेकर 1707 एडी तक था, और modern यानि कि आधुनिक इतियास का जो समय काल था, वो 1707 से लेकर आज तक का, यानि कि ज बार बार वही repeat पूछे रहते हैं, उनको समझा देता हूँ, तो जैसे मैंने आपको बताया था, वह गुजरा हुआ समय, जिसके बारे में कोई लिखित जानकारी नहीं मिली है, उसको बोला जाता है, प्राक के इतियास, ओके, अगर एक question बहुत बार पूछा जाता है, अगर आप theoretical paper दे रहे हो, तो अगर आपसे पूछा जाए कि इतियास क्या है, आम इतियास किसको मानते हैं, तो ध्यान रखेगा, इतियास वह है, जो कि हमारे भारत के गजट बुक में, ध्यान रखेगा, गजट बुक में परिश्कारित है या लिखित है, ओके, गजट बुक का न किसे का जाता है, तो प्रिश्टी को भी का जाता है, और इसको भी कितने भागों बाटा गया है, तीन भागों में, कौन-कौन से, पहला आपका पुरा पाशान, यानि कि आपका फिलोलेटिक्स, दूसरा आपका मध्यकालियन, यानि कि मेसलेटिक्स, और लास्ट आपका तो इन तीन कालों में बाटा गया आपके पुरा पाशान काल को जो किसका समय काल है आपका पुरा पाशान काल का 20,000,000 साल पहले से लेकर 12,000 वर्षपूब समय जो बता रहा हूं मैं आपको ध्यान रखी का डिरेक्टली कोशन पूछा जा चुका है कि पुरा पाशान काल का समय क्या था तो 20,000,000 से लेकर 12,000 वर्षपूब जो समय था हमारा वो आपका पुरा पाशान काल का था मध्यकाल का जो समय था वो 12,000 से जैसी ही खतम हुआ तो आपका मध्यकाल का समय शुरू हुआ 12,000 से लेकर 10,000 का जो समय काल था वो आपका मध्य काल का था और नब पाशान काल का जो समय था वो 10,000 से लेकर 4500 वर्षपूर्व का जो समय काल था वो आपका नब पाशान का काल था अब तीनों को विस्तारित में समझते हैं पहला मैं आपको बता देता हूँ पुरा पाशान काल यानि कि फिलोलेटिक्स की समय आपके क्या-क्या घटना ही हुई थी तो ध्यान रखे का मानव की जो उत्पत्ती हुई थी वो आपके पुरा पाशान काल यानि क जो आपका फियोलरलेटिक्स है, पुरा पाशानकाल से समय के पहले, बहुत पहले की घटना है यानि कि अगर आपसे पुछा जाए कि मानव की उत्पत्थि या मानव का जनक कब हुआ था, तो वह आपका 56 लाँ वर्ष पूर पहले, पुरा पाशानका समय काल मेंने क् क्यों उत्पत्ति हुई थी कहां पर अफरीका के बीचों बीच यानि कि जो अफरीका है वहां पर आपकी मानव की सबसे पहले उत्पत्ति हुई थी ओके दूसरा आपका आग की खोज अगर आपसे पुछा जाए कि आग का अविश्कार यह आग की खोज कौन से काल में हुई तो पुरा पाशान काल में ही आपकी आग की खोजवी थी, कब तो 40,000 वर्ष पूर पहले आपकी आग की खोजवी थी, ओके, तो वो था आपका पहला काल जो की पुरा पाशान, अब बात कर लेते हैं मध्य पाशान काल की, तो मध्य पाशान काल में क्या हुआ था, तो यहाँ पर कोई भी ज़्यादा में घटना इन नहीं घटी थी बस डिरेक्ली ये पुछा जाता है कि आपका जलवायू परिवर्तन कोन सा समय काल था तो मध्य पाशान काल जो था वो समय जलवायू परिवर्तन का समय काल था ओके अब बात कर लेते हैं नप पाशान काल की बहुत दूसरा कोशन है आपका पहिये यानि की जो वील होता है उसकी खोज कब होई थी तो वह भी आपकी नप पाशान काल में होई थी 35,000 वर्ष पूर पहले कब 35,000 वर्ष पूर पहले बहुत इंपोर्टन कोशन है काफी बार पूछा जा चुका है तो ध्यान रखेगा इस कोश जिसको आजकल क्या बोले जाता है सुलेमान एवं किर्थक माउंटेन यानि की परवत बोला जाता है तो कहां पर शुरुआत हुई थी सबसे पहले खेती की तो पाकिस्तान मेहरगड के अंदर हुई थी अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में भारत में कृशी की शुर कि ऐसी कौन सी सब्वेता है जो आपस में फल फूल रही थी एक समान समय पर तो भारत मेसोपोटामिया मिश्ट और ये चीन ये चार सब्वेता हैं ऐसी सब्वेता हैं थी जो एकी साथ फल फूल रही थी तो ये कोशन डिरेक्ली पूछे जा चुके नपपाशानकाल से तो इस वीडियो में हम बात करेंगे प्योर हिस्टी के बारे में जो कि प्राची नितियास मद्यकाली नितियास और आधुनिक इतियास से जो कोशन आपके पूछे जाते हैं बहुत सारे चाहिए आपका SST का अग्जाम हो UPSC का अग्जाम हो किसी का भी अग्जाम हो बहुत सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिए उसके साथ में जो बैल आइकन होगा उसको भी दबा दीजीगा ताकि आने वाली वीडियो को नोडिविक्शन आपको टाइम पूटाइम मिलती रहे तो आज की वीडियो में आपसे फिर मुलागात होगी नेक्स वीडियो में जब तक के लिए जैहिन जै भारत